गुड मॉर्निंग स्टुडेंट वेलकम टू माई यूटूब चेनल आज मैं आपको पताऊंगा जी आईसी लेक्चरार मैंस एक्जाम के सब्जेक्ट की कुछ जानकारी जिन स्टुडेंट के पास हिंदी का सब्जेक्ट है उनके लिए लायों में बहुत बड़ी खबर तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा जी आईसी मैंस लेक्चरार एक्जाम में बहुत सारे सब्जेक्ट आपने लियोंगे किसी के पास हिंदी होगी किसी के पास इंग्लिस होगी किसी के पास मैहत होगी किसी के पास साइंस होगी बहुत सारे सब्जेक्ट सब के पास अलग और खितने घंटे में यह आपको करनोंगे तो आए बताते हैं देखिए तो दोस्तों आपको जैसा की पता ही होगा कि आपके पास हिंदी के दो सब्जक्ट होंगे जन्रल हिंदी और समाने हिंदी आए बताते हैं आपको GIC Lecturer Men's Exam का पैटन देखिए जन्रल हिंदी पचास अंक की आएगी जिसका समय दो घंटे होगा और उसके बाद आपको हिंदी का निमंद आएगा जो की पचास अंक का होगा इसका भी टाइम दो घंटे होगा फिर आपके optional question पूछे जाएंगे यह आपके 300 अंक के होंगे इनका टाइम आपको 3 घंटे होगा तो दोस्तों देखिये मैं अब इसकी सिलेवश बतातों की समान ने हिंदी में क्या क्या आएगा दोस्तों देखिए अब गटित गध्यांस का संशेपन फिर है अनेकार्ती सब्द उसके बाद बलोम सब्द परेवाची सब्द तस्सम एवं तत्वव फिर बिदेशी बिदेशी में क्या क्या हुआ सब्द भंडार अर्धबोध सब्द रूप संधी समास किरियास हिंदी बढ नमाला ब्रामचिन सब्द रचना बाक्य रचना मुहाबरे एवं लोग पत्तियां उत्तर प्रतेश की मुख्य बोलियां आदी से प्रिसन पूछे जा सकते हैं तो रही जन्यल हिंदी अब बताता हूं जो हिंदी का निमंद होगा इस निमंद की अधिक्तम विस्तार एक हज सब्द होंगी निमंद लिखने हेतु भिसे निमंद विकंतार के अधिकिस पृक्य। और निधान बिज्ञान तथा परियामरन फिर है प्रगति आपदाएं एवं उनके निवारन लास्ट है किरसी उद्ध्योग एवं बेपार आदी से पूछे जा सकते हैं तो दोस्तो जो आपका निमन्द होगा इसके उपर आपसे पूछा जा सकता है दोस्तो देखिए बहुत से स्ट्रेंट ऐसे होते हैं जिनको सेब्डेक्ट तो ले लेते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता कि जो हिंदी का सब्डेक्ट में क्या क्या आने वाला है तो दोस्तो देखिए आज की वीडियो में मैंने आपको जन्रल हिंदी और हिंदी निमन्द की पूरी जान कर दिये कितने कितने marks की आएगी और कितने कितने किसमें timing होगी और इसका syllabus पूरा इसमें explain किया है तो दोस्तो अगर यह आपको वीडियो अच्छे लोगी तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें मिलते हैं next pattern में तब तक के लिए धन्यवाद